दोस्तों आज बात कर लेते हैं उस वेबसाइट का जिसके अंदर यदि आपका अकाउंट रिवोक हो चुका है Chegg के अंदर, कोर्स हीरो के अंदर या फिर यप ट्यूटर के अंदर, ठीक है, और आपको कोई दूसरा उपाय नहीं सूझ रहा है कि किस पे जाके अप्लाई करें, यार कोई ऐसी वेबसाइट होनी चाहिए थी जिसके अंदर सेम इंटरफेस होता, सेम डाउट अपलोडिंग की जो भी आंसरिंग की जो भी प्रोसेस होती है वो सेम होती, ठीक है। आप भी चाहते होंगे क्या ऐसी कोई वेबसाइट है? जी हाँ, बिल्कुल है एक वेबसाइट जिसका नाम है BARTLEBY। Full detail descriptive video मैं इसके ऊपर अपलोड कर चुका हूँ मेरे चैनल के अंदर। या तो आई बटन में क्लिक करिए या फिर बाद में चैनल के डिस्क्रिप्शन में जाके प्लेलिस्ट के अंदर विजिट करिए और वहाँ पे मैंने लिंक को दे रखा है। पूरी इस वीडियो को पहले देख लीजिए, बाकी कुछ भी कसर बचती है तो इस वीडियो के अंदर आपकी पूरी कंप्लीट हो जाएगी, ठीक है। का सबसे जो मेन अपडेट आया था कि ASSESTMENT TEST क्या होता है, ठीक है, यानी जो पूरी प्रोसेस अपन कर लेते हैं उसके बाद भी एक टेस्ट रिसीव होता है, क्वेश्चन आ रहे थे, ठीक है, तो उनको हल करते हैं इसके अंदर, ठीक है, अच्छे से जानते हैं कि क्या आपके क्वेश्चन थे और फुल कहीं पे जाना नहीं पड़ेगा। इस वीडियो के अंदर सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे, इधर उधर भी जाना नहीं पड़ेगा। इस वीडियो को अच्छी तरीके से फोकस करके देखना। यदि मेरी वीडियो आप ढंग से नहीं देख पा रहे हैं, स्पीड स्लो लग रही है, तो स्पीड वन पॉइंट से वन पॉइंट फाइव एक्स कर लीजिए और थ्री सिक्सटी पी या फिर फोर एट्टी पी के अंदर इस वीडियो को चला सकते हैं। सबसे जो मैं रिकमेंड करूँगा दोस्तों, अपने कान के अंदर ईयरफोन लगा लीजिए, ठीक है, ताकि मेरी वॉइस आपको क्लियर रीच करे और आप अच्छे से सुन पाओ। वीडियो के अंदर मैं पूरा पॉइंट डिस्कस करूंगा पर काफ़ी शॉर्ट रखूंगा, ठीक है, वीडियो को लंबी नहीं रखूंगा क्योंकि मैं ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बना चुका हूं। तो सब पॉइंट को एक एक करके थोड़ा थोड़ा शॉर्ट बताता जाऊंगा जिससे आपके डाउट भी क्लियर हो जाए। व्यूअर हो, ठीक है, तो आपका डाउट भी क्लियर हो जाए। कैसे काम करना होता है, सिंपल अपन को आंसर अपलोड करने होते हैं। वैसे यदि लोग Chegg को जानते हैं, उसके अंदर काम कर चुके हैं, तो उसके अंदर किस तरीके से काम करते हैं वैसे इसके अंदर करना होता है। क्वेश्चन आएंगे, क्वेश्चन आएंगे, उसको अपन को सोल्व करना है पेपर पे, या फिर आप सॉफ्टवेयर लेटेक्स के अंदर कर सकते हैं, ठीक है। बाकी दो भी सॉफ्टवेयर इसके अंदर अवेलेबल हैं, उसके नाम मैं जल्दी आपके साथ शेयर कर दूंगा, या फिर डिस्क्रिप्शन में आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। उसके अंदर अपना सॉल्यूशन लिखिए, फिर बाद में उसको क्लिक करिए और वहाँ पे जाके अपलोड कर दीजिए, अपलोड थ्रू सर्वर। तो कैटेगरी है सब्जेक्ट का वो चूज़ करिए। बेसिकली ये यूएस बेस्ड वेबसाइट है तो फ्रॉड का कोई नामो निशान है नहीं। आपको इसके अंदर पर क्वेश्चन का पे आउट मिलेगा, ऐसे नहीं कि पर घंटे आप बैठ के उसके हिसाब से आपको पेमेंट मिलता जाएगा, ऐसा कुछ नहीं। काम करना होता है इसके अंदर सिंपल, आपके पास एक यूआरएल देंगे, जब आपका अकाउंट अच्छी तरीके से रजिस्टर्ड हो जाएगा तो फिर बात आपकी जो रजिस्टर्ड ईमेल पे है वो आपको एक यूआरएल सेंड करेंगे। उस यूआरएल को या तो आप मोबाइल में चलाइए या फिर आप पीसी के अंदर चलाइए, दोनों के अंदर ये वेबसाइट काफ़ी ज़्यादा फीजिबल और काफ़ी ज़्यादा हैंडी है और ये काफ़ी ईजी टू यूज़ है, ठीक है। ठीक है, तो चलाइए, वहाँ पे अपनी लॉगिन डिटेल्स डालिए, ठीक है, और डालने के बाद जो आपके सामने डाउट्स आएंगे, डाउट्स आएंगे उसके बाद आपको क्या करना होगा, क्लिक करना होगा उनके ऊपर, बस सिंपल है, और सोल्व करना होगा बस। ये जो बंदे हैं जो ग्रेजुएट हो चुके हैं वो इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। जो बंदे अभी सिक्स्थ सेमेस्टर तक हैं या फिर बी ए बी कॉम के थर्ड सेकेंड ईयर तक हैं वो इसके अंदर अप्लाई नहीं कर सकते। मे बी आप लास्ट सेकेंड ईयर या फिर लास्ट सेमेस्टर के अंदर इसके अंदर अप्लाई कर सकते हैं। डिग्री क्या चाहिए, डिग्री सब बंदों के लिए है, चाहे आप बी ए हो, बी कॉम हो, बी टेक हो, बी एस सी हो, कुछ भी हो, कोई भी डिग्री चलेगी इसके अंदर, डिग्री का कोई लोड नहीं है। बाकी और सारी प्रोसेस मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा पीसी की स्क्रीन पर Registration प्रोसेस के थ्रू, जो कि होने वाला है केवल तीन मिनट का। तो तीन मिनट के अंदर आपके सारे जो डाउट हैं, ठीक है, वो क्लियर हो जाएंगे। तो तसल्ली से बैठिए, धैर्य रखिए, मेरे पर विश्वास रखिए, पक्का सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे। सब्जेक्ट दोस्तों एक तो पूरा इंजीनियरिंग जो भी होता है, सिविल, C S, electrical, electronics, ठीक है, जो भी I T का सब इसके अंदर सब्जेक्ट अवेलेबल है। As well as basic maths हो गया, बेसिक फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, ठीक है, एडवांस मैथ्स हो गया, एडवांस फिजिक्स हो गया। रिक्वायरमेंट दोस्तों केवल दो ही चीज़ की होती है हमेशा हर वेबसाइट के अंदर बेसिकली, एक तो फ़ोन नंबर और एक ईमेल, ठीक है। तो ये जो चीज़ रिक्वायर्ड है इसके अंदर। डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड मेजर जो चीज़ है वो होती है कॉलेज डिग्री इसके अंदर, ठीक है। कॉलेज डिग्री नहीं है तो भूल जाइए, कॉलेज डिग्री होना ज़रूरी है। यदि आप सेवन्थ सेमेस्टर के अंदर है तो आप सिक्स्थ सेमेस्टर की डिग्री इसके अंदर अपलोड कर सकते हैं। यदि आप थर्ड ईयर के अंदर हैं तो आप सेकंड ईयर की डिग्री इसके अंदर अपलोड कर सकते हैं, तभी आपका जाके अकाउंट बनेगा। यदि आप फर्स्ट ईयर और first semester, second semester, third semester इसके अंदर है तो भूल जाइए, इस पर रजिस्टर कर Registration भी आप कर सकते हैं, आप बिल्कुल इसके अंदर रजिस्टर नहीं कर पाएंगे, ठीक है। क्लियर मनाए, ध्यान से सुनिए। तो, तो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड कॉलेज डिग्री हो गया, आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया और that's it. Cycle दोस्तों, पेमेंट साइकिल इसके अंदर मंथली होता है, मंथली आपके पास पेमेंट रिसीव हो जाएगा। फॉर एग्जांपल आपने एक जनवरी से लेकर इकतीस जनवरी तक जितना भी अमाउंट लिया है, ठीक है, फॉर एग्जांपल दस हज़ार आपने पैसे कमाए हैं, ठीक है, उसके अंदर, तो वो जो आपको पेमेंट है वो आपको रिसीव होगा नेक्स्ट मंथ, बोले तो फेबररी, फरवरी के ग्यारह फरवरी से लेकर बीस फरवरी के बीच में आपको कभी भी पेमेंट रिसीव हो सकता है। वो डिपेंड करता है कि बैंक के हॉलीडेज़ तो बीच में नहीं आ गए, हॉलीडेज़ वगैरह अगर बीच में आ जाते हैं तो पेमेंट के अंदर डिले हो जाता है, आप जानते हैं ये सब चीज़, ठीक है। दोस्तों पे आउट जो है सबसे पॉइंट आता है, यदि आप किसी भी वेबसाइट पे काम करते हैं तो आपको भी पता होना चाहिए उसका पे आउट कैसा होता है। यदि पे आउट स्ट्रक्चर ही बहुत घटिया है तो उस पर जाके अपना क्यों टाइम वेस्ट करें, तो ऐसी घबराने वाली बात नहीं है। वैसे मैं इसके अंदर एक्सप्लेन कर चुका था कि ये Chegg alternative है, तो ठीक है, जो पेमेंट स्ट्रक्चर होगा वो डिट्टो वैसा ही होगा, कोई लोड वाली बात नहीं है। यदि आप Chegg पे काम कर चुके हैं तो आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, पर यदि आप new to Chegg, new to this channel है, ठीक है, तो आपको बताना पड़ेगा। तो इसके अंदर टेंटेटिव मैं बता देता हूँ, बेसिक मैथ्स का जो है अमाउंट है 120 पर क्वेश्चन, एंड अपन सिविल का देखेंगे तो इसके अंदर 168 पर क्वेश्चन है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट बात है कि इसके अंदर अपना टीडीएस अभी भी डिडक्ट नहीं होता है, जो कि सेवन परसेंट कर दिया था एज पर न्यू बजट 2020। ये दो सब्जेक्ट में जो पे आउट है वो आपको मैंने बता दिया है, ठीक है। साथ ही साथ इसके अंदर कुछ फेस्टिव बोनस भी होता है, ठीक है। ये दो सब्जेक्ट का मैंने इसलिए बताया क्योंकि इसके दोनों के अंदर मैं काम करता हूँ। यदि आप पूरा पेमेंट स्ट्रक्चर जानना चाहते हैं तो मेरी लास्ट वीडियो जाके देख लीजिए, वो वीडियो पे जाने की कोई ज़रूरत बचेगी नहीं, ठीक है, उसको देख लेना, कुछ नहीं बताऊंगा मैं इसके अंदर, ठीक है। चलिए दोस्तों अब Registration प्रोसेस के अंदर चलते हैं। दोस्तों ASSESTMENT TEST की बात कर लेते हैं अच्छे तरीके से, ठीक है। पूरा Registration जब आपका हो जाएगा तो लगभग तीन महीने के बाद आपको एक मेल आएगा कि हाँ भैया ASSESTMENT TEST है इसके अंदर। ये अभी अभी इसके अंदर बिल्कुल इसके अंदर ऐड करा है, पहले नहीं था, ठीक है। तो ASSESTMENT TEST के अंदर आपको छः क्वेश्चन मिलेंगे, जिसके अंदर से आपको तीन क्वेश्चन आंसर करने होंगे। तीन क्वेश्चन ही आंसर करने होंगे, तीन चार भी नहीं करने, पाँच भी नहीं करने, केवल तीन ही आपको आंसर करने होंगे, ठीक है। तीन क्वेश्चन मैं प्रीफर करूँगा आप यदि आप नोटपैड से दीजिए या तो बना के, ठीक है, या फिर किसी सॉफ्टवेयर का यूज़ करिए लेटेक्स वगैरह का, ठीक है। जो हैंड रिटन सोल्यूशन है उसकी प्रायोरिटी हमेशा लोवेस्ट रखना। यदि आपके पास कोई भी चारा नहीं बच रहा, लास्ट में आप हैंड रिटन दे सकते हैं, पर हैंड रिटन ऐसी, हैंड रिटन ऐसी कि लगे कि भाई ये हैंड राइटिंग है, ठीक है, हैंड राइटिंग है, ठीक है, ऐसा लगना चाहिए बिल्कुल। यदि ऐसा नहीं है तो भूल जाइए कि BARTLEBY के अंदर आपका कोई भी Registration हो सकता है और अकाउंट बन सकता है। ये अहम बातें कोई नहीं बताएगा।
साथ ही साथ ASSESSMENT TEST के ASSESSMENT TEST के अंदर आपको नब्बे घंटे नब्बे मिनट का टाइम मिलेगा, ठीक है। नब्बे मिनट के अंदर आपको तीन क्वेश्चन अपलोड करने होंगे और जैसे ही आप यूआरएल पे क्लिक करेंगे, लॉगिन डिटेल्स अपनी डालेंगे और जैसे ही आप टेस्ट को स्टार्ट करेंगे तो टेस्ट स्टार्ट होने के बाद यदि आप लैपटॉप में दे रहे हैं या फिर मोबाइल में दे रहे हैं तो अपनी प्लीज़ बैटरी को सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा रखना, ठीक है। सिक्सटी परसेंट से ज़्यादा अपनी बैटरी रखना, हंड्रेड परसेंट तो वेल एंड गुड है, फिफ्टी भी चलेगा पर इतनी इससे कम नहीं होनी चाहिए यदि अगर लाइट वगैरह चली गई, ठीक है, और आपका मोबाइल स्विच ऑफ हो गया, in case laptop switch off हो गया, लैपटॉप शट डाउन हो गया, ठीक है, तो उस केस के अंदर जो टेस्ट है उसका चांस चले जाएगा, ठीक है, उस टेस्ट का चांस चले जाएगा, ठीक है, भूल जाना। और आपको पहले पता है कि इसके अंदर केवल और केवल दो चांसेस है टेस्ट देने के, ठीक है, और दूसरे टेस्ट के अंदर परमानेंटली कैंसिल आउट हो जाएगा। और ठीक है, जैसे यदि आपका चांस, चांस चले गया ना दोस्तों, तो उसके बाद, उसके बाद क्या पता आपका कब नंबर आए, कोई भरोसा नहीं है, क्योंकि नंबर ऑफ एप्लीकेशंस ऐसे पुश कर रही है, ठीक है, अपनी एप्लीकेशन को। यदि आप यहाँ से फिसले ना, स्लाइड हुए, तो ये देखो ये बंदा आगे बढ़ गया, फिर इसके बाद से मतलब लाखों लाखों वो एप्लीकेशन, एप्लीकेशन उनके पास रिसीव हो चुकी है, ठीक है, ठीक है। तो इसलिए अपनी बैटरी फुल रखना, दो चांसेस है, दो चांसेस बिल्कुल बहुत अहम चांसेस हैं। और हैंड रिटन बहुत अच्छी होनी चाहिए, हैंड राइटिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए, एक भी जगह कटपिटा नहीं होना चाहिए, कटपिटा तो भूल जाइए, ठीक है, रंगीन पेनों से लिखा होना चाहिए बिल्कुल, हाँ यार मतलब लगा लगे लगना चाहिए, मतलब आप मेरी फीलिंग समझ रहे हैं ना, बिल्कुल वैसा होना चाहिए, ठीक है। वैसा नहीं है तो भूल जाइए, या फिर अपनी कोई दोस्त की हेल्प लीजिए, उसकी हैंड राइटिंग अच्छी हो तो ये वैसे बेटर है कि आप किसी सॉफ्टवेयर से बना के दीजिए, नोटपैड हो गया फिर लेटेस्ट वगैरह हो गया, दैट्स इट, ठीक है। तो ये था इस ASSESSMENT TEST के अंदर, कुछ नहीं है। ASSESSMENT TEST का जो रिजल्ट है आपको वो मिल जाएगा विद इन फिफ्टीन डेज़, ठीक है, विद इन फिफ्टीन डेज़ आपको उसका रिजल्ट मिल जाएगा। और कई कई लोगों को तो तीन दिन भी लग रहे हैं, कई कई दिनों को चार पाँच दिन भी लग रहे हैं, किसी को दस दिन भी लग रहे हैं, किसी को पंद्रह दिन, और मोर ओवर किसी को बीस दिन भी लग रहे हैं। तो इसलिए डिपेंड करता है कि आपकी एप्लीकेशन किस सब्जेक्ट के अंदर आपने अप्लाई करा है, उसके अंदर नंबर ऑफ एप्लीकेशन वो देखेंगे और उसके हिसाब से आपका रिजल्ट डिले और अर्ली हो सकता है, ठीक है। तो इसलिए मुझे मैसेज मत करना। यदि आप मैसेज के नाम से मुझे याद आया, आपको मैंने सब सुविधाएँ उपलब्ध करा दी हैं। कमेंट बॉक्स तो है ही नीचे डाउट पूछने के लिए, हर कमेंट का आंसर मैं करता ही हूँ इन जनरली। और टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, टेलीग्राम को ऐसा मत समझिए कि हाँ ये तो फालतू ग्रुप है, यदि मैंने इंस्टा पे चला दिया अपना मामला, ठीक है। टेलीग्राम को ज्वाइन करिए क्योंकि वहाँ पे मैं अपडेट दूंगा, केवल उसी जगह मैं अपडेट दूंगा, कम्युनिटी पोस्ट पर भी नहीं दूंगा, केवल इस टेलीग्राम ग्रुप पर ही अपने अपडेट्स दिया करूँगा, ठीक है। मेन मेन अपडेट्स होते हैं वैकेंसी के रिगार्डिंग और कुछ।
सिंपल आपको टाइप करना है बार्टलबेर एक्सपर्ट Registration, जैसा कि मैंने यहाँ पे टाइप कर रखा है। पहले ही पहली लिंक पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है। क्लिक करने के बाद अपना नाम, last name, email address and password डाल दीजिए अपने अनुसार और I am not robot पर क्लिक कर दीजिए, ठीक है, जैसे कि मैंने यहाँ पे फिल कर दिया है। क्लिक करने के बाद साइन अप पे क्लिक कर देना, ठीक है। इसके बाद इस तरीके से लॉगिन पेज आपके सामने खुल जाएगा। तो यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस और पासवर्ड डाल दीजिए। पेज ओपन हो गया। तो इसके बाद आपको पहला जो स्टेप है टेल अस अबाउट योरसेल्फ, तो उसमें सबमिट डिटेल्स पे क्लिक करिए।
ठीक है। और बाकी नीचे और भी प्रोसेस है, तो इसके अंदर मैंने क्लिक कर दिया, यहाँ पे फ़ोन नंबर डाल दीजिए, वेरीफाई करा दीजिए, ठीक है, ओटीपी के द्वारा। फिर बाद में ईमेल एड्रेस डाल दीजिए, वेरीफाई करा दीजिए ओटीपी के द्वारा। अपनी डिग्री डाल दीजिए, अपनी मास्टर डिग्री ऑप्शनल है, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। सेलेक्ट योर सब्जेक्ट डाल दीजिए, जो अवेलेबल सब्जेक्ट है केवल इस टाइम एडवांस फिजिक्स और एडवांस मैथ्स है, इसमें दो सब्जेक्ट आप सेलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, एट ए टाइम। और ये सब फिल कर दीजिए जैसा कि मैं फिल करता जा रहा हूँ, और सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। और सेकंड स्टेप के अंदर आपको सब्जेक्ट टेस्ट देना होगा, जो आपने दो सब्जेक्ट सेलेक्ट करे थे। तीसरी वीडियो के अंदर वीडियो आएगी, चौथी के अंदर आपको वीडियो का टेस्ट देना पड़ेगा, मतलब गाइडलाइन टेस्ट। और फिफ्थ के अंदर अपलोड डॉक्यूमेंट करने पड़ेंगे, कुछ नेसेसरी डॉक्यूमेंट जो कि मैं आपको शो करने वाला हूँ वो अपलोड करने होंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये था step one two three four and five. देखिए मैंने सब चीज़ कंप्लीट कर दी है। डॉक्यूमेंट्स के अंदर एक तो रेज्यूमे मांगता है, डिग्री ग्रेजुएशन मांगता है, ट्वेल्थ स्टैंडर्ड की मार्कशीट मांगता है, पैन कार्ड मांगता है और प्रूफ ऑफ एड्रेस यानी आधार कार्ड मांगता है, पासपोर्ट मांगता है, फिर वोटर आईडी। इनमें से कोई एक भी है तो भी चलेगा दोस्तों। बस ये था इस प्रोसेस के अंदर, simple as simple as that.
Telegram पे यदि आपको कोई भी डाउट आता है तो उठ के आप तुरंत मुझे इंस्टा पे मैसेज कर दीजिए। मेरी इंस्टाग्राम मैंने आईडी दे रखी है, डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, ठीक है, वहाँ पे जाके देख लीजिए। मेन जो मोटा मोटा लिखा है, मैंने कमेंट को पिन भी कर रखा है, तो वहाँ पे जाके देख लीजिए, कोई दिक्कत वाली बात। दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो? यदि अच्छी लगी, आपको मेरा काम पसंद आ रहा है तो तहे दिल से धन्यवाद। नहीं है, ठीक है, आप नए हैं मेरे चैनल पे तो मेरा प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए इस वीडियो को।